नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड के सरकारी स्कूलों का होगा कायाकल्प, शिक्षा मंत्री। झारखंड के बत्तीस हज़ार छः सौ तेईस सरकारी स्कूलों में शिक्षा व्यवस्था मजबूत करने के कई उपाय किए जा रहे हैं। इसके लिए अध्ययन भी हो रहा है। स्थानीय स्तर पर ग्रामीणों, पंचायत प्रतिनिधियों, सांसद, विधायक, अभिभावक आदि सभी का सहयोग लेने का प्रयास होगा। सरकार का लक्ष्य है कि सरकारी स्कूल प्राइवेट स्कूलों की बराबरी करे। शिक्षा में सुधार के लिए अभिभावकों, शिक्षकों व जनप्रतिनिधियों की इच्छा शक्ति को बढ़ाना होगा। बता दें, उक्त बातें झारखंड के शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कही। शिक्षा मंत्री श्री महतो ने कहा कि झारखंड सरकार पूरे बजट का पंद्रह फीसदी राशि सिर्फ शिक्षा में खर्च कर रही है। मौसम विभाग के अनुसार वर्तमान में राज्य के छह जिले ऐसे हैं जहां सामान्य से कम बारिश दर्ज की गई है। इसमें चतरा में अट्ठाईस प्रतिशत, गुमला में पच्चीस प्रतिशत, पश्चिमी सिंहभूम में अठारह, गोड्डा में सत्रह, पाकुड़ में सत्रह और सरायकेला खरसावां में बारह प्रतिशत तक कम बारिश दर्ज की गई है। बता दें, राज्य में एक जून से पंद्रह जुलाई तक सामान्य रूप से तीन सौ बयालीस दशमलव चार मिलीमीटर औसत बारिश अपेक्षित हुई है, जबकि अभी तक सामान्य से चार प्रतिशत ज़्यादा तीन सौ सत्तावन पॉइंट दो मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। अगर एक सप्ताह में मानसून कमजोर रहता है तो राज्य में बारिश सामान्य कम हो जाने की संभावना है। शिक्षकों के वैक्सीनेशन का केंद्र ने मांगा आंकड़ा। झारखंड के सरकारी स्कूल से लेकर प्राइवेट स्कूलों के कितने शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारी ने कोविड की वैक्सीन ली है, इसका केंद्र सरकार ने आंकड़ा मांगा है। केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय के स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के संयुक्त सचिव संतोष कुमार यादव ने झारखंड के शिक्षा विभाग को आंकड़ा उपलब्ध कराने को कहा है। उसके बाद स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के प्राथमिक शिक्षा निदेशक डॉक्टर शैलेश कुमार चौरसिया ने सभी जिला शिक्षा पदाधिकारी और जिला शिक्षा अधीक्षकों को शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मियों का कोविड टीकाकरण से संबंधित आंकड़ा उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। बता दें, जिलों को सरकारी, सरकारी मान्यता प्राप्त और निजी स्कूलों के शिक्षकों और शिक्षकेतर कर्मचारियों को आंकड़ा देना होगा। पिछली सरकार के हर घोटाले की जांच के बाद होगी कार्रवाई, मिथिलेश ठाकुर। पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने गुरुवार को मीडिया से कहा कि पिछली रघुवर सरकार के पाँच वर्षों के कार्यकाल में राज्य और जनहित से जुड़ा एक भी काम नहीं हुआ है। रघुवर सरकार चंद पूंजीपतियों के लिए काम करती रही। पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास के कार्यकाल के दौरान मैनहट्ट घोटाला, टी शर्ट ट्रॉफी घोटाला जैसे अनेक मामले सामने आ रहे हैं। हेमंत सरकार रघुवर सरकार के घोटालों पर चुप नहीं बैठेगी। हर एक मामले की जांच होगी। जनता का अधिकार और हक छीनकर की गई अनियमितता सामने आने पर सरकार जरूरी कार्रवाई करेगी।
स्टेन स्वामी जैसे सदियों बाद लेते हैं जन्म मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा कि फादर स्टेन स्वामी का जीवन आसान नहीं था और वे साधारण व्यक्ति भी नहीं थे। अपने जीवन में उन्होंने हमेशा लोगों को रास्ता दिखाने का कार्य किया था। युगों बाद ऐसे लोग आते हैं जिनके द्वारा किए गए कार्यों की छाप कभी नहीं मिटती। मुख्यमंत्री ने कहा, जीवन है तो मृत्यु भी है, लेकिन इस जीवन काल में हमें सकारात्मक कार्य कर विदा लेना चाहिए। केरल से मुक्त कराए गए बत्तीस श्रमिक। झारखंड के दुमका की श्रमिक अनीता मरांडी खुश है। वे कहती है कि हम केरल में बहुत तकलीफ में थे, हमारा आधार कार्ड ले लिया गया था और सताया जा रहा था। अब वहां से मुक्त होकर काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब काम करने अपने राज्य से बाहर दोबारा कभी नहीं जाएंगे। बता दें, हमारी गुहार मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और मंत्री चंपई सोरेन ने सुनी, इनका तहे दिल से आभार। अनीता समेत बत्तीस श्रमिक व पाँच बच्चे केरल में फंसे हुए थे। राज्य के इकसठ हजार पारा शिक्षकों के लिए खुशखबरी। शिक्षा मंत्री श्री महतो ने कहा है कि राज्य के इकसठ हजार पारा शिक्षकों को बेहतर सुविधा मिलेगी। सीएम हेमंत सोरेन खुद इसके लिए कार्य कर रहे हैं। शिक्षा मंत्री बनने से पूर्व से ही पारा शिक्षकों की मांगों को लेकर उनके साथ खड़ा रहा हूं। आज मेरी सरकार है तो मेरा दायित्व है कि इन्हें बेहतर से बेहतर सुविधा मिले। यह दुर्भाग्य है कि जिस दिन पारा शिक्षकों के लिए गठित कमेटी की पहली बैठक थी, उसी दिन 28 सितंबर को मैं कोरोना पॉजिटिव हो गया, जिसके बाद से लगभग साढ़े आठ माह इलाजरत रहा। ऐसा नहीं तो हम कभी आगे इस मामले में बढ़ गए होते। पारा शिक्षकों के कल्याण कोष अस्थायीकरण वेतनमान पर आज भी सरकारी स्तर पर विचार चल रहा है। जल्द इस पर निर्णय सरकार करेगी। सबसे ज़्यादा मूवमेंट वाले इलाके में ही नक्सली लगा रहे आईडी। गुमला के कुरुमगढ़ थाना क्षेत्र स्थित एक जंगल में बुधवार को नक्सलियों द्वारा लगाए गए आईडी विस्फोट में एक ग्रामीण की मौत हो गई, जबकि दो लोग घायल हो गए। मंगलवार को भी इसी इलाके में आईडी की चपेट में आने से कोबरा बटालियन का एक जवान घायल हो गया था, जबकि एक स्वान शहीद हो गया था। इस घटना के बाद बुधवार को मुख्यालय ने वर्ष 2019 से लेकर 21 तक नक्सलियों द्वारा लगाए गए आईडी की चपेट में आने से घायल और मृत ग्रामीणों का आंकड़ा तैयार किया। आंकड़ा के अनुसार खुद को ग्रामीणों का हितैषी बताने वाले नक्सली जंगल के उन्हीं इलाकों में आईडी लगा रहे हैं, जहां अक्सर ग्रामीणों की आवाजाही होती है। गुमला में पुलिस मुठभेड़ में पंद्रह लाख का इनामी नक्सली बुद्धेश्वर ढेर। झारखंड के गुमला जिले के नक्सल प्रभावित कुरुमगढ़ क्षेत्र के जंगल में पिछले दिन तीन दिनों से चल रही सर्च अभियान में गुरुवार की सुबह पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। पुलिस ने पंद्रह लाख का इनामी माओवादी कमांडर बुद्धेश्वर उरांव को मार गिराया है। बता दें, बीते मंगलवार को सर्च अभियान के दौरान ही विस्फोट में एक सीआरपीएफ का जवान गंभीर रूप से घायल हो गया था।
झारखंड में चौवन नए केस मिले हैं, जो रांची से पाँच, पूर्वी सिंहभूम आठ, हजारीबाग एक, बोकारो चौदह, धनबाद चार, रामगढ़ दो, कोडरमा दो, पलामू तीन, देवघर तीन, गुमला एक, लातेहार एक, सरायकेला दो, लोहरदगा से छः, साहिबगंज एक, दुमका से एक मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन सौ छत्तीस है। वहीं भारत में उनचालीस हज़ार अड़सठ नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या चार लाख चौबीस हज़ार छः सौ संतानवे।